हेलो दोस्तों आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में तो इस वीडियो में हमें एक सिंपल सा एरर फिक्स करने वाले हैं एरर है सिस्टेम एरर 5 हैट्स ओकर्ड एक्सिस इस दिनाइड यह एरर किसी भी विंडोज में आ सकता है जब भी आप administrator account को enable करने जाते हैं सबसे पहले हम एरर देखेंगे उसके बाद उसे चिटक्यों में solve भी कर देंगे तो सबसे पहले आप जाएंगे start में type करेंगे cmd और command prompt के उपर click कर देंगे तो यहाँ पर मैं type करता हूँ net user और enter की को hit कर देता हूँ तो मैं यहाँ पर type करता हूँ net user administrator star और enter की के उपर प्रेस कर देता हूँ तो मैं यहाँ पर कुछ भी password डालूँगा जो मैं मेरे administrator account को देना चालता हूँ तो वही password को मैं फिर से एक बार repeat भी करूँगा उसी को type करूँगा enter करूँगा तो यहाँ पर हमारे error आ चुका है system error file is occurred access is denied तो हमें इसे solve करेंगे चिटक्यों में सबसे पहले cmd को close कर दिए बंद कर दिए और फिर से एक बार start में चाहिए cmd type कीजिए और command prompt के उपर right click कर देजिए और उसके बाद run as administrator को click कर देंगे run as administrator यह सबसे AMP पार्ट है क्योंकि आपको administrator permission चाहिए administrator permission के बगेर यह command कभी भी work नहीं करती तो आप administrator permission ले लीजिए उसके बाद ही यह command run होगी तो मैं फिर से टाइप करूँगा net user और मैं टाइप करूँगा net user administrator मैं चाहता हूँ मेरा administrator account enable हुच आए तो मैं यह type कर लेता हूँ enter कर लेता हूँ और मैं कोई भी password देता हूँ जो मुझको चाहिए वह और मैं फिर से वह password को type कर लेता हूँ तो देखे इस बार मेरी command successfully run हो चुके तो जैसे आपको यह error आए आप सिप administrator की तोर पर permission ले लिजिए administrator की तोर पर रन कीजिए आपका CMD तो आपका problem swallow जैगा तो दोस्तो इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद तो इस वीडियो को like कीजिए, share कीजिए, comment कीजिए और इस चैनल को subscribe करना कत्ता ही मत बुलिए तो मिलते हैं हमारे आगली वीडियो में तब तक के पाइ